नमस्कार दोस्तों, मैं जादूगर सुनील फिर से एक बार आपके सामने एक नए एपिसोड में हाजिर। आपने जो लास्ट एपिसोड में संदीप जी का मेंटलिज्म देखा था, बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट में लिखा है कि ये मैजिक रिवील कर दिया जाए, तो मैं बहुत खुश हुआ कि आप सभी ने कमेंट किया। आपने हमारा ये जो एपिसोड मतलब संदीप जी का जो एपिसोड सबने पसंद किया, सबने भरोसा जगाया कि मैंने ये आपको रिवील कर सकता हूँ, इसीलिए आप सभी को धन्यवाद करना चाहूँगा। चलिए आज रिवील कर देते हैं इस मेंटलिज्म का। ये मेंटलिज्म बहुत ही बढ़िया है, इसलिए कि आप कहीं भी जगह ये मेंटलिज्म आप दिखा सकते हैं। इसके लिए आपको कोई सामान का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन कैसे करना चाहिए ये सीखने का जरूरत है। सीक्रेट तो मैं अभी बता दूंगा, उसके बाद ये इसका जो प्रेजेंटेशन है वो सीखना जरूरी है। तो प्रेजेंटेशन के लिए फिर एक बार हम सभी ने संदीप जी का परफॉर्मेंस एक बार देख लेते हैं, एक बार उनका परफॉर्मेंस देख लेते हैं। हमने वीडियो को थोड़ा सा शॉर्ट कर दिया, छोटा कर दिया, एक बार देख लीजिए।
आप लोग अपनी आंखें बंद कर सकते हैं। अब हम एक इमेजिनेशन वाले मोड में जा रहे हैं। सबसे पहले एक नंबर सोचिए, कोई भी नंबर हो सकता है, वो दो से दस के बीच में, इवन भी हो सकता है, ऑड भी हो सकता है। इस नंबर को नाइन से मल्टीप्लाई करिए, जो भी नंबर आपके माइंड में आया है उसको। अब आपके माइंड में एक दो डिजिट का नंबर आ गया होगा, उन दोनों डिजिट्स को आपस में प्लस कर दीजिए। अब उसमें से कोई एक नंबर माइनस कर दीजिए, that could be four, five, six, whatever. चलो पांच पकड़ लेते हैं, फाइव माइनस कर दो आप। तो अब एक नंबर आपके माइंड में आ गया होगा, उसको माइनस करने के बाद में उसको हम रिमाइंडर बोल सकते हैं। अब वो जो नंबर है, जैसे अल्फाबेट्स होते हैं ए टू जेड, तो उसमें देखिए कि वो जो नंबर है वो किस पोजीशन पर है। मानिए अगर एक नंबर आपके माइंड में आया है तो अल्फाबेट हो गया ए, दो आया है तो बी, ठीक है, सबका हो गया, थम्स अप कर दो। इस अल्फाबेट से आप किसी भी कंट्री का नाम सोच सकते हो। जैसे कॉन्टिनेंट क्या है, एशिया, सिटी है अबू धाबी और कंट्री है ऑस्ट्रेलिया। तो कंट्री का नाम सोचना है, सिटी का नाम नहीं सोचना है। अब ये जो कंट्री है इसका जो पहला अल्फाबेट है, मान लीजिए अगर वो बी है तो उसका अगला अल्फाबेट क्या होता है, सी। उसके अगले अल्फाबेट से आप किसी एनिमल का नाम सोचिए, बर्ड का नहीं सोचना है, एनिमल का सोचना है। उसकी पूरी इमेज को देखिए जैसे कि आप उसको ड्रॉ कर रहे हैं अपने माइंड में। अब उसके अंदर कलर भरिए। अब यहां पर हो सकता है थोड़ा सा कंफ्यूजन हो। फॉर एग्जांपल अगर पीकॉक आया है आप लोगों के माइंड में तो ब्लू कलर भी आ रहा है, ग्रीन कलर भी आ रहा है, तो आप बोल सकते हो ब्लूइश ग्रीन। जब सबका हो जाए तो थम्स अप कर देना। आप लोग धीरे धीरे अपनी आंखें खोल सकते हैं।
मैंने आप लोगों से कुछ भी नहीं पूछा है, लेकिन मैंने कुछ सोचा है और कोशिश करी है कि मैं आपकी थिंकिंग को इन्फ्लुएंस कर सकूं, यानी कि मेरी थिंकिंग और आपकी थिंकिंग कनेक्ट हो जाए, आपस में अलाइन हो जाए। अब मैं बताता हूं आप लोग क्या सोच रहे हो। आप सोच रहे थे एक बड़े से ग्रेइश ब्लैक कलर के एलिफेंट के बारे में जो डेनमार्क में है।
वाह, देखा, ये जो आपने देख लिया ना, अभी आपको हम जो रिवील करेंगे आपको सीखने में सुविधा होगा। वो क्या, संदीप जी ने कहा ऑडियंस को कोई भी एक नंबर चूज कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मैं ये मैथमेटिक्स आपको समझाता हूं, आप पूरा वीडियो देखना समझ जाएंगे। क्या है, पहले संदीप जी ने क्या बोला था, ऑडियंस को बोला था कोई भी एक नंबर चूज कीजिए। सोचिए कि नंबर है सिक्स इंटू उन्होंने बोला था नाइन, फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर। उन्होंने बोला दो डिजिट आया, इसको वापस में जोड़ दो, प्लस कर दो, मतलब five plus four is equal to nine. सोचिए सिक्स ना होके अगर थ्री होता तो, फोर होता तो, चलिए फोर ले लेते, फोर इंटू नाइन तो क्या होगा, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स। इसको भी अगर वापस में जोड़ दिया जाए, three plus six is equal to nine. आप एक से लेकर दस तक कोई भी नंबर को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट आएगा नाइन नाइन। जैसे कि आपको दिखा सकता हूं, ये देखिए मैंने इधर करके रखा है, देखिए nine one nine, nine two eighteen, eighty one, इसके दोनों को, दोनों को जोड़ने से, दोनों को जोड़ने से जो आएगा nine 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 nine. इतना तो समझ गया। अभी जो समझना जरूरी है वो है कि नाइन से फाइव को माइनस कर दो, माइनस ये फाइव कैसे बोला था, ये सीखने वाली बात है। वो क्या किया, बोला आप दो तीन चार पांच कोई भी एक नंबर को माइनस कर दीजिए, चलिए पांच पकड़ लेते हैं, ऐसे बोला था ना, फिर से वीडियो देख लेना, ऐसे ही बोला था, चलिए पांच पकड़ते हैं, पांच को माइनस कर दीजिए, ऐसा बोला। पांच नाइन से फाइव माइनस करने से फोर आता है, और ये हमको चाहिए ही चाहिए, फोर होना ही है, बस इतने देर ठीक है। इसके बाद देखिए, इसके बाद उन्होंने कहा कि आपके पास एक नंबर है, वन मतलब ए, टू मतलब बी, थ्री मतलब सी, ऐसे उन्होंने समझाया। ए टू जेड तक अल्फाबेटिकल जो लेटर है उस नंबर से कौन लेटर आता है इन्होंने बोला। तो आपका आया फोर, फोर से आता है डी, डी से आपको एक कंट्री का नाम सोचने को बोला। तो डी से आप जल्दी में एक ही नाम सोच, सोच सकता है, वो है डेनमार्क। इसके अलावा आप कुछ सोच भी नहीं सकते। हो सकता है डी से दूसरा भी कोई कंट्री होगा, लेकिन आपका डेनमार्क के अलावा और कोई कंट्री आपको मिलेगा ही नहीं। डेनमार्क देखिए, अभी डेनमार्क हो गया, आपका दिमाग में अभी डेनमार्क है। उसके बाद एक प्रेडिक्शन किया उन्होंने, वो क्या बोला, डी का बाद का जो लेटर आएगा, डी का बाद लेटर आता है ई। डेनमार्क लिखने में भी डी का बाद आता है ई। तो आपने बोला डी का बाद जो लेटर आता है वही लेटर से कोई एनिमल का बात सोचिए, कोई बर्ड नहीं, एनिमल। एनिमल आप जब सोचेंगे तो ई से फिलहाल आपका माइंड में आएगा एलिफेंट। एलिफेंट का अलावा आप दूसरा कोई एनिमल सोच नहीं सकते। क्यों नहीं सो-, सोच सकते? ई से ज्यादातर एनिमल का नाम होता नहीं, आप ढूंढेंगे तो मिलेगा, लेकिन फिलहाल जल्द जल्दी में आपको एलिफेंट आएगा। तो एलिफेंट और डी से डेनमार्क। ये देखिए, ये डेनमार्क, डेनमार्क और एलिफेंट यही ऑडियंस का ब्रेन में है, जो हमने मतलब संदीप सर ने करते करते इस जगह में पहुंच गया। आप भी कर सकते हैं बहुत आसानी से।
कि आपने बहुत बड़ा सा एक हाथी का पिक्चर सोचा है और वो भी है डेनमार्क में, ऐसे कहिए, देखिए ऑडियंस बहुत खुश हो जाएगा। इसके अलावा कि आप कर सकते हैं, एक लिफाफे में एक हाथी का, एलिफेंट का एक पिक्चर बनाया, नीचे लिखा है डेस्टिनेशन डेनमार्क। कुछ भी आप ऐसे भी एक लिफाफा करके ऑडियंस के किसी के पास पहले ही रख सकते हैं। उसके बाद वो जो प्रेडिक्शन आपने रखा है, बड़ा सा एक पोस्टर आप जब खोलेंगे तो ऑडियंस में देखेगा आपने यही सोचा हाथी, आपने यही सोचा डेनमार्क, ऑडियंस तालिया का गरगरा हाट में आपको स्वागत करेगा। यही था उसका सीक्रेट। आप घर में प्रैक्टिस कीजिए पहले, जी करके अच्छा लगा या बुरा लगा, क्या लगा, कमेंट में ज़रूर बताना। कमेंट करने से ना हमको पता चलता है कि आपका रिएक्शन, आप कैसे परफॉर्म किया, क्या क्या करते हैं, हमको पता चलता है, हमको अच्छा लगता है। कमेंट जब पढ़ता हूँ ना तो बहुत अच्छा लगता है। और पूरा ये हमारा जो रिवील अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करना। अब विदा लेता हूँ, अगले एपिसोड में एक नए मैजिक के साथ फिर आपसे मुलाकात होगा। तब तक के लिए टाटा बाय।